असलाम लेक्म स्टूडरेंट्स वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल इस वीडियो में हम क्लास 6 मैठ एक्सरसाइज 7.3 का क्वेस्टिन नमर वन और 2 सॉल्व करेंगे तो क्वेस्टिन नमर वन है अबुक सेलर सोल्ड अबुक फर रुपी सेवंटी एक बुक सेलर जो है वो एक कताब को 70 उपै में बेज़ता है एटा गेन ओफ 40 परसंट यह निके 40 परसंट मनाफ़ पे वो बेज़ता है फाइंडा पर रॉफिट तो हमने फाइंड करना है कितना उसको मनाफ़ हुआ है सेल प्राइस सबसे पहले लिखते हैं सेल प्राइस ऑफ बुक सेल प्राइस है 70 रुपीज परसंटेज यह निके परसंटेज कितने प्रॉफिट उसे परसंटेज में असल है प्राइस प्रॉफिट परसंटेज है 40 परसंट कोस्ट प्राइस यह निके उसने कितने में खरीद दी है वह कोस्ट प्राइस कोस्ट प्राइस हमने पहले फाइंड करनी है फिर हम उसका मुनाफ़ा फाइंड कर सकते हैं प्रॉफिट हमने लट कर लेके कोस्ट प्राइस क्या है? 100 रुपीज, then the sale price will be sale price will be sale price होती है cost price plus profit cost price हमारे पास कितने cost price है 100 तो profit हमारे पास है 40 तो ये आगए 100 plus 40 140 रुपीज sale price हा गई if the cost price is 100 then the sale price is 140 ये इनकी cost price हमारे पास क्या है 100 तो sale price क्या होगी फिर 140 ये इनकी लिख लिख लेते हैं if the cost price is 100 अभर cost price 100 है तो फिर sale price क्या भी 140 then the sale price price is रुपीज 140 cost price sell price cost price है 100 तो sale price क्या होगी 140 तो हमने cost price find करनी है इसको लेट कह लेते हैं एक्स तो sale price क्या है 70 रुपीज है ये दिखें 70 रुपीज है ये दिखें 70 रुपीज है ना cost sale price है तो हमने cost price find करनी है एक्स तो इसको कर लेंगी एक्स ओवर 100 इक्वाल 70 रुपीज है इसको मल्टिप्लाइ कर लेंगे क्रॉस तो इसको क्रॉस मल्टिप्लाइ का देते हैं बाइ क्रॉस मल्टिप्लिकेशन क्रॉस मल्टिप्लाइ कैसे करना है 140 को एक्स से मल्टिप्लाइ का देना है एक्स मल्टिप्लाइ 140 इक्वाल 100 को 70 से मल्टिप्लाइ का देंगे 70 मल्टिप्लाइ 100 तो अब 140 पे दोनों तरफ डिवाइड का देंगे तो इधर आ जाएगा 70 मल्टिप्लाइ 100 डिवाइड 140 तो 140 से 140 कैंसल हो गया तो एक जीरो से एक जीरो 707, 72014, 2102, 250, 10, 0 तो ये 50 आ गया तो फिर कोश्ट प्राइस क्या आ गई? 50 रुपीज रुपीज 50 अगर सेल प्राइस हो 70 तो कोश्ट प्राइस क्या होगी फिर 50 रुपीज तो हमने क्या फ्राइंड करना है? फारोफिट फाइंड करना है तो फिर फारोफिट क्या आ गया है? सेल प्राइस माइनस कोश्ट प्राइस सेल प्राइस कितनी है? 70 कोश्ट प्राइस है 50 तो ये 20 पीज आ गया है तो ये हमने फाइंड करना था तो ये हमारा क्वेस्टन नमबर बन कंप्लीट हो गया अब क्वेस्टन नमबर टू सॉल्व करेंगे एक दुकान दार है जो एक खलोना 96 रुपै में बेजता है अटा लॉस ऑफ 20 परसंट बीस परसंट लॉस पे वह छेने रुपै का खलोना बेजता है फाइंड दा लॉस तो हमने लॉस फाइंड करना है कि उसको कितना नुक्सान होगा सेल प्राइस ऑफ ट्वाइस सेल प्राइस है 96 रुपीज लॉस जो दिया वह बार 20 परसंट तो हमने लॉस की जो प्राइस है वो फाइंड करने है लॉस प्राइस लिए को स्पस्ट नॉस प्राइस यहाँ बद लॉस आनरो पीज दन द आ सेल प्राइस ब्राइस इस रुपीज हंडर्ड देन सेल प्राइस इस सेल प्राइस फाइंड कर लेते हैं कोस्ट प्राइस सेल प्राइस अब इसमें हमें लोस हुआ है तो सबसे पहले क्या लिखेंगे कोस्ट प्राइस माइनस जो हमें लोस हुआ है तो सेल प्राइस आजाएगी लोस कितना हुआ? तो 20 यह कितना अगय फिर 80 सेल प्राइस यहनी कि हमने सो रपए की चीज़ खरीदी है और 80 रुपए के बेच दिये तो हमें फिर 20 रुपए लॉस हुआ है तो अब हमने फाइंड करना है कॉस्ट प्राइस सेल प्राइस कॉस्ट प्राइस कितनी दी हुई है 100 सेल प्राइस है 80 तो हमने फाइंड क्या करना है कोस्ट प्राइस एक्स सेल प्राइस कितने है सेल कितने में हुआ है टोई 96 का यहां पर लिख देंगे 96 एक्स ओवर 100 इक्वल 96 ओवर 80 तो यह जो 196 से मल्टिप्लाई हो गया इतर डिवाइड हो रहा है इतर मल्टिप्लाई हो जाएगा ओवर 80 जीरो से जीरो कैंसल होगी एट वन जार एट एट वन जार एट वन कैरी तो यह आगया 16 यह टू जार 16 बाराओं को दस से मल्टिप्लाई करेंगे तो यह आएगा 120 वन हंडर ट्वेंटी आगया कोस्ट प्राइस आएगी फिर वन हंडर ट्वेंटी रुपीर एक्स को हमें लेट की यह वा था ना कोस्ट प्राइस तो लोस्ट फिर कितना हुआ कोस्ट प्राइस माइनस सेल प्राइस कोस्ट प्राइस कितनी है लोस्ट का फार्मुला है कोस्ट प्राइस माइनस सेल प्राइस कोस्ट कितनी है 120 सेल प्राइस है 96 तो यह आगया हमारे पास 24 लॉस आगया 24 रुपीज तो यह question no.2 complete हो गया thanks for watching this video खुदा आफ़िस